नमस्कार दोस्तों, मैं आपका भाई शिव कुमार एक बार फिर स्वागत करता हूं। तड़कती भड़कती दुनिया में मस्त रहिए, चिल रहिए। यहाँ पर हम कंप्यूटर से संबंधित मिक्स क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चन आपके आगामी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे, इसलिए आप इस कक्षा को शुरू से लेकर अंत तक अवश्य देखिएगा। चलो अब हम इस कक्षा को शुरू करते हैं। चलिए देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है। भारत का पहला कंप्यूटर कहाँ स्थापित किया गया था? आपको बताना है भारत में जो पहला कंप्यूटर स्थापित किया गया था वो किस स्थान पर किया गया था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी भारतीय सांख्यिकी संस्थान कोलकाता में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, देखिए, भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर है। उस कंप्यूटर का नाम बताना है आपको जो भारत में निर्माण किया गया था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी सिद्धार्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, देखिए, कंप्यूटर कौन सी भाषा पर कार्य करता है? आपको बताना है कि कंप्यूटर की भाषा कौन सी है जिस पर वह कार्य करता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी मशीनी भाषा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, देखिए, कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है? कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी चार्ल्स बेबेज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डाटा प्रोसेसिंग का अर्थ है। आपको बताना है कि डेटा प्रोसेसिंग का क्या अर्थ होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी डाटा को उपयोगी बनाना। किसको? डाटा को उपयोगी बनाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए, सबसे तेज़ कंप्यूटर होता है। आपको बताना है इनमें से सबसे तेज़ कंप्यूटर कौन सा होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी सुपर कंप्यूटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए, भारत में निर्मित परम कंप्यूटर किस प्रकार का कंप्यूटर है? आपको बताना है कि भारत में जो परम कंप्यूटर का निर्माण किया गया था वो किस प्रकार का कंप्यूटर है, किस श्रेणी में आता है वह। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी सुपर कंप्यूटर। तो वह सुपर कंप्यूटर की श्रेणी में आता है परम कंप्यूटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, देखिए, I M A C, I M A C का है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी मशीन। तो यह क्या है? एक मशीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए, डब्ल्यू डब्ल्यू के आविष्कारक कौन है? आपको बताना है डब्ल्यू डब्ल्यू के आविष्कारक कौन है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी टिम ब्रिनर ली।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, देखिए कंप्यूटर के जनक एवं पिता किसे कहा जाता है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी चार्ल्स बेबेज को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, देखिए निम्न में से किसका संबंध कंप्यूटर के प्रोसेसर से नहीं है? आपके पास ये चार ऑप्शन दिए हुए हैं, उनमें से आपको बताना है कि जो प्रोसेसर नहीं है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी एंड्रॉयड। एंड्रॉयड एक क्या है? एक सॉफ्टवेयर है, न कि प्रोसेसर। भारत में कंप्यूटर का प्रथम बार प्रयोग कहाँ किया गया था? आपको बताना है कि भारत में जो कंप्यूटर है उसका प्रथम बार प्रयोग कहाँ किया गया था। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी प्रधान डाकघर बेंगलुरु में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा गया है कि कंप्यूटर साक्षरता का अर्थ है। आपको बताना है कंप्यूटर साक्षरता का क्या अर्थ है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कंप्यूटर की कार्य क्षमता की जानकारी रखना। आपको ये कक्षा अच्छी लग रही है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों। कंप्यूटर प्रोसेसर द्वारा इंफॉर्मेशन में परिवर्तित करता है। कंप्यूटर प्रोसेसर द्वारा इंफॉर्मेशन में परिवर्तित करता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी डेटा को। क्या आप इस कक्षा का आनंद ले रहे हैं? अगर आनंद ले रहे हैं तो आप लाइक कर दीजिए, लाइक करने में कंजूसी ना करें। एनालिटिकल इंजन का निर्माण किसने किया था? आपको बताना है कि एनालिटिकल इंजन है उसका निर्माण किसके द्वारा किया गया था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी चार्ल्स बेबेज के द्वारा। एनालिटिकल इंजन और डिफरेंट इंजन का आविष्कार चार्ल्स बेबेज ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कंप्यूटर के विकास में सर्वाधिक योगदान किसका है? आपको बताना है कि सर्वाधिक योगदान किसका है कंप्यूटर के निर्माण में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी वॉन न्यूमैन का। क्या आप लोग उत्तर दे पा रहे हैं? अगर दे पा रहे हैं तो तगड़ा सा शेयर कर दीजिए, सब लोगों को शेयर कर दीजिए इस सेशन को, ताकि सभी आनंद ले सकें और सभी को पता चल सके कि Unique Smart Education पर कंप्यूटर्स की धांसू क्लास चल रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, देखिए चुंबकीय डिस्क पर किसकी परत होती है? चुंबकीय डिस्क पर परत होती है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी आयरन ऑक्साइड की। किसकी होती है? चुंबकीय डिस्क पर आयरन ऑक्साइड की परत पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने देखिए, स्क्रीन पर प्रदर्शित पिक्सल की संख्या स्क्रीन खालिस्तान के नाम से जाने जाते हैं। स्क्रीन पर प्रदर्शित जो पिक्सलों की संख्या है उसे किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी रेजोल्यूशन। उसे क्या कहते हैं? रेजोल्यूशन कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने देखिए, निम्न में से कौन एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है? आपको बताना है, ये आपके पास चार ऑप्शन है, इनमें से आपको बताना है कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कौन सी नहीं है। दोस्तों मस्त रहिए, चिल्ड रहिए और धारदार बने रहिए Unique Smart Education के यूट्यूब चैनल के साथ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी जावा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए आपके सामने, निम्न में से कौन सा इंटरनेट एक्सप्लोरर नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी गूगल प्लस। ये तड़कता भड़कता सेशन आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो अधिक से अधिक इसको शेयर कर दीजिए। आपसे फिर मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक बने रहिए Unique Smart Education के यूट्यूब चैनल के साथ। मकसद रटाना नहीं, समझाना है।